नमस्कार, मैं सुदीपा, Indira Gandhi Rashtriya Manav Sangrahalaya द्वारा आयोजित ऑनलाइन प्रदर्शनी श्रृंखला में आप सभी का स्वागत। जैसे कि आप जानते हैं, इस पेंडेमिक के दौरान मानव संग्रहालय द्वारा अपने संकलन में से कुछ प्रादर्शों तथा प्रदर्शनियों को आपके समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है ऑनलाइन के माध्यम से। इसी कड़ी में आज मैं आप लोगों को संग्रहालय के जनजाति आवास परिसर पर स्थित Warli जनजाति के आवास तथा Warli जनजाति के बारे में कुछ संक्षिप्त जानकारी दूंगी। मानव संग्रहालय में जनजातीय आवास परिसर पर एक Warli आवास बनवाया गया है, जिसे Maharashtra के Thane जिले से Warli लोगों को बुलवाकर इस आवास को यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। Warli Maharashtra के Thane जिले की Dahanu, Palghar, Talsari, Mokhada तथा Gujarat के Valsad एवं Dadra Nagar Haveli में निवास करने वाले एक जनजाति समुदाय है, जिनका मुख्य जीविका कृषि कार्य है। कृषि कार्य के साथ साथ ये मछली पकड़ना, खेती करना और कुछ पशुपालन करना, ये इनका दूसरा उपजीविका है। Warli लोग सबसे ज़्यादा अपने चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है। इनके घर के आसपास खेती हुआ करते हैं तथा इनके जो मकान होते हैं वो मिट्टी का बना हुआ होता है। इस मकान के दीवार को सज्जित करने के लिए Warli लोग अपना चित्रकारी करते हैं। Warli चित्रकारी जो है, ये Warli लोगों का घर के मुख्य दीवार पर तथा अंदर के दीवार पर महिलाएं द्वारा मुख्यतः बनाया जाता है। पुरुष भी ये चित्रकला बनाते हैं, लेकिन कुछ चित्र जो है वो सिर्फ विवाहित महिलाएं द्वारा तैयार किया जाता है। Warli एक ऐसे जनजाति है जो अपना पर्यावरण या उनके आसपास जो भी जीव जंतुएं दिखते हैं, उनका जो भी अनुष्ठान होते हैं, ये सारे चीज़ अपना चित्र के माध्यम से दिखाते हैं। इनके जो मकान होते हैं मुख्यतः उसमें एक ही कमरा हुआ करता है और इस कमरा को खोली नाम से जाना जाता है। उसमें एक रसोई घर होते हैं और इन लोगों का पशुओं के ऊपर इतना प्यार होते हैं कि वो अपना पशुओं को अपने साथ ही रखना पसंद करते हैं। तो घर के एक पीछे साइड में एक बांस से एक बैरिकेड तैयार किया जाता है, उसके प्रांत में गृहपालित पशुओं को रखा जाता है। घर का मुख्य द्वार एक ही होते हैं और ये गाय बैलों का घुसने के लिए एक दूसरा द्वार बनाए जाते हैं। घर के जो दीवार है, Karvi के लकड़ी से ये दीवार बनवाते हैं, जिसके ऊपर मिट्टी तथा गोबर से छवाई करते हैं। और घर के जो छात होते हैं वो बांस बल्ली से तैयार करके उसके ऊपर सबसे पहले सागौन के पत्ते की एक परत लगाए जाते हैं और उसके ऊपर धान के पुआल लगाते हैं, जिसके कारण इनके घर गर्मी के समय में काफ़ी ठंडा और ठंडे के समय में काफ़ी गर्म रहते हैं। Warli लोगों का जो चित्र होते हैं, ये चित्र चावल को पीसकर उसके साथ गोंद मिलाकर उसे बनाया जाता है और बांस का एक टुकड़ा लेकर उसको दांत के से चबा के उसे तूली तैयार किया जाता है, उससे चित्र बनवाए जाते हैं। इनके चित्र बहुत सारे विषय पर होते हैं, जिसका मुख्य विषय होते हैं विवाह। उसके अलावा भी जैसे Warli लोग अपने चारों तरफ जो भी पेड़ पौधे दिखते हैं, इनका पशुएं, पक्षियाँ या तो उनके जो भी खेती, खेती के दौरान जो भी उत्सव पालन करते हैं, वो लोग जो भी देवता को मानते हैं। और जैसे पुरुष वाद्य यंत्र बजाते हैं, अनुष्ठान के समय में महिलाएं लाइन लगवाकर नृत्य करते हैं। शादी के समय पे वो लोग एक चित्र बनाते हैं जिनको उनके भाषा में चौक कहा जाता है। ये चित्र काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। इस चित्र के बिना Warli संप्रदाय में शादी नहीं होते। ये चित्र वहाँ के जो विवाहित महिलाएं होते हैं, जिनको उनके भाषा में सुहासिनी कहा जाता है, सुहासिनी लोग ये चित्र बनाते हैं और इस चित्र के सामने दूल्हा को बिठाया जाता है। और ये चित्र में चित्र एक चौकट चित्र होते हैं जिसमें काफ़ी सारे चीज़ों को, जो चीज़ें उनके शादी के समय पे प्रयोग में आता है, जैसे कांगी है, जैसे कि वो लोग जो सिर पे शिरोसज्जा बासिंगा पहनते हैं और इनके जो कमर में जो गहना पहनते हैं और उनके वहाँ पे शादी के समय पे जो भी वाद्य यंत्र का इस्तेमाल होते हैं, डाका का इस्तेमाल होते हैं, करताल का इस्तेमाल होता है, ये सारे चीज़ सिंबल के रूप में उस चित्र में दर्शाया जाता है। इस चित्र का अंदर उनके उर्वरता के प्रतीक Palghar देवी को दिखाया जाता है और दूसरे जो चित्र बनाते हैं उस चित्र में एक घोड़े पे दूल्हा दुल्हन सवार करते हुए दिखाया जाता है। ये चित्र में Palghar देवी जहाँ पे बनाया जाता है उसके दोनों तरफ एक चंद्रमा होते हैं, एक सूरज होते हैं। इनके चित्र में काफ़ी आकार का प्रयोग किया जाता है, जैसे गोलाकार, त्रिकोणाकार।
चौकोर, ये सारे चीज़ किसी ना किसी चीज़ को प्रतिनिधित्व करते हैं। जैसे गोलाकार जो है वो चंद्रमा तथा सूरज को प्रतिनिधित्व करते हैं, जो त्रिकोणाकार है वो वहाँ के पहाड़ तथा जो पेड़ पौधे होते हैं उसका चूड़ा को प्रतिनिधित्व करते हैं, जो चौकोर होते हैं वो वहाँ के ज़मीन के टुकड़ा को प्रतिनिधित्व करते हैं। और ये जो त्रिकोणाकार बनाते हैं जो मनुष्यों को दिखाते हैं, उसमें दो त्रिकोणाकार होते हैं जो बीच में जुड़ा हुआ होता है, जिसके माध्यम से Warli अपना चित्र के माध्यम से इस ब्रह्मांड का संतुलन को दिखाने का कोशिश करते हैं। तो ये चित्र जो है ये काफ़ी इसमें बारीकी देखने को मिलते हैं और इस चित्र घर के अंदर बनवाया जाता है। और ये चित्र पहले ये लोग सिर्फ मकान को उनका उसके दीवार को सुसज्जित करने के लिए बनाते थे, पर आजकल आर्थिक मदद के कारण Warli ये सारे चित्र कैनवास में भी बनाने लगे हैं और दूसरा जो भी क्राफ्ट उपकरण है उसमें भी बनाने लगे हैं। तो दोस्तों, ये रहा संग्रहालय में जो Warli आवास बनवाया गया है, वो Warli आवास तथा Warli समुदाय के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी। अगले कड़ी में हम फिर से मिलेंगे एक दूसरी आवास तथा दूसरी जन समुदाय के बारे में। हम आपको फिर से कुछ जानकारी प्रदान करेंगे। तब तक आप सभी लोग को मैं नया साल के लिए शुभकामनाएं देती हूँ और आप सभी लोग स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार।